नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम यहाँ पे बात करेंगे Bajaj Housing Finance के रिलेटेड। यहाँ पे हमें एक जीमेल आते हुए देखने मिल रहा है, जो भी यहाँ पे शेयर होल्डर के अंदर कैटेगरी है उसके लिए यहाँ पे उन्होंने मेल भेजा है बजाज फिनसर्व और बजाज फाइनेंस के, बजाज के जो भी शेयर होल्डर है उनको यहाँ पे आते हुए देखने मिल रहा है। तो इसके बारे में इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी आपको देंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा। क्या जीमेल आया और यहाँ पे क्या इंक्वायरी आई है और यहाँ पे क्या लिखा गया है, उन सब के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले देख सकते हैं कि यहाँ पे इस रीत का आपको मेल आया हुआ होगा, अगर आप एलिजिबल हो गए तो। Information on Bajaj Housing Finance initial public offer. हमारे पास यहाँ पे बजाज फिनसर्व के शेयर है, हमारे इसके लिए बजाज फिनसर्व का हमें यहाँ पे मेल आते हुए देखने मिल रहा है। यहाँ पे हम देख सकते हैं Bajaj Finserv limited, Bajaj Finserv dot C S at the rate K fintech dot com की तरफ से यहाँ पे हमें मेल आते हुए देखने मिल रहा है। ये हम देख सकते हैं कि 6 सितंबर को यहाँ पे पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर हमें यहाँ पे मेल आते हुए देखने मिला है। तो इसके अंदर हमें यहाँ पे D P I D and client I D यहाँ पे लिखी हुई आ रही है और यहाँ पे नेम ऑफ शेयर होल्डर यहाँ पे वो लिखा हुआ हमें देखने मिलेगा जीमेल I D के अंदर, जहाँ पे आपको ये मेल आया होगा। अगर आपके पास बजाज फाइनेंस या बजाज फिनसर्व के रिकॉर्ड डेट के दिन अगर आपके पास शेयर थे तो आपको ये मेल देखने मिला होगा। अगर आपको ये मेल देखने मिला तो फिर आप ये वीडियो जरूर देखिए। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि D P I D and client I D और नेम ऑफ शेयर होल्डर यहाँ पे हमने थोड़ा हाइड कर दिया है प्राइवेसी के लिए। और यहाँ पे हम देख सकते हैं dear shareholder, this is reference to the upcoming initial public offer Bajaj Housing Finance Limited, a subsidiary of Bajaj Finance Limited. We wish to inform that in respect of the proposed I P of equity share of the face value 10 each of the company equity share and such offering the I P O and offer, the company has filed and red herring prospect dated August 30 2024, यानी अगस्त 30 2024 को इन्होंने आर एच पी फाइल कर दी थी, जिसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, जो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, जिसके अंदर हमने सारी डिटेल्स बताई थी आर एच पी के टाइम पे और डी आर एच पी time के दोनों के टाइम पे। तो अभी यहाँ पे हमें मेल आते हुए देखने मिल रहा है और मेल में भी हमें ये चीज़ें कंफर्म करते हुए देखने मिल रही है कि 9 सितंबर को ओपन होगा, 11 सितंबर को यहाँ पे क्लोज होते हुए देखने मिलेगा। 6560 करोड़ का ये I P O रहने वाला है और यहाँ पे फ्रेश इशू 3560 करोड़ का, ऑफर फॉर सेल यहाँ पे 3000 करोड़ का रहने वाला है। और यहाँ पे जो एम्प्लॉय के लिए रिजर्वेशन रखा है वो 200 करोड़ रुपए का रखा गया है और शेयर होल्डर के लिए जो यहाँ पे रिजर्वेशन रखा है वो यहाँ पे 500 करोड़ का रिजर्वेशन हमें देखने मिल रहा है। इसके अलावा यहाँ पे हमें ये भी लिखा हुआ, साफ साफ लिखा हुआ आ रहा है कि as an eligible shareholder of Bajaj Finserv Limited you are entitled to participate in the shareholder reservation portion. यानी अगर आपको ये मेल आया और यहाँ पे अगर इस से लिखा है एलिजिबल शेयर होल्डर बजाज फिनसर्व, तो अब यहाँ पे आपको कंफर्म हो चुका है कि यहाँ पे आप शेयर होल्डर कैटेगरी में आते हो कि नहीं आते हो। ये देखने के बाद अगर आप इसके अंदर आते हो और अगर आपको आईपीओ भरने की इच्छा है तो फिर आप यहाँ पे देख के शेयर होल्डर कैटेगरी में भी अगर भरना चाहे तो आप भर सकते हो और शेयर होल्डर और रिटेल दोनों में किस तरीके से भर सकते हो उसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, वो आप चैनल पर जाके ऊपर आई बटन पर क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ पे बाकी सारी डिटेल्स भी लिखी हुई है। पर यहाँ पे जो मेन डिटेल्स थी वो यही थी, यानी कि जिसको भी यहाँ पे यानी कि जो भी यहाँ पे एलिजिबल हो गए उन सबको यहाँ पे मेल आ जाएगा और मेल में यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ होगा कि the eligible shareholder of Bajaj Finserv और Bajaj Finance Limited you are entitled to participate in the shareholder reservation portion. यहाँ और यहाँ पे लिखा हुआ है in accordance with the R H P eligible shareholder means individual and H U F who are public Equity shareholder of Bajaj Finserv Limited excluding such other person not eligible to invest in the offer under applicable law, rules, regulation and guidelines and any depository receipt holder of our promoters. As on the date of red herring prospect, the maximum bid amount under the shareholder reservation portion and an eligible shareholder shall not exceed 2 lakh. यहाँ पे लिखा है 2 लाख के अंदर अंदर आपको बिड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको जो भी क्लाइंट आईडी और नेम ऑफ शेयर होल्डर से मेल आया है उसी अकाउंट के अंदर आप आईपीओ भरे, दूसरे अकाउंट के अंदर आप आईपीओ ना भरे। अगर आपके पास मल्टीपल अकाउंट है तो जिस अकाउंट के अंदर आपके शेयर है उस अकाउंट से ही आप खाली आईपीओ के लिए अप्लाई करना। अगर दूसरे अकाउंट से करोगे तो फिर आप एलिजिबल नहीं कंसिडर होगे। तो आशा करते हैं आपको वीडियो से कुछ जानने मिला होगा और आपके जो भी डाउट अगर रह चुके होंगे अगर शेयर होल्डिंग कैटेगरी के रिलेटेड तो वो आपके क्लियर हो चुके होंगे। यहाँ पे ये कंफर्म ईमेल आ चुका है हमारे पास। इसके बाद तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए thank you.